कोरोना की वजह से अचानक हुए इस लोकडाउन से गरीबों के घर पर चूलें नहीं जल रही हैं और उनके लिए अपने परिवार को पेट पालना मुश्किल हो गया है कोरोनों लोक सडकों पर आ गए हैं लेकिन इस वैश्विक महमारी के डर के बीच कमजोर लोगों की मदद के लिए हर वर्ग आगे आ रहा है ऐसे ही मिसाल दो भाईयों ने पेश की है भारत में एकता की मिसाल दुनिया के सामने पेश करने के लिए दो भाईयों ने एक साथ मिलकर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का आवाहन पर अनौकी पहल की शुरुआत की है पीयम मोधी की अपील पर समस्तिपुर के रोसड़ा नगर पैंचायत के मुखे पारशद श्याम बाबु सिंग और उनके भाई बीजेपी नेता अमर पृताप सिंग और ललन ने अपनी निजी कोश से बेसाहरा घरों में जाकर मुमबत्ती माचिस के पैकेट का वित्रण किया दोनों भाईयों ने घर-घर में जाकर लोगों से अपील करते हुए कहा कि घर के दर्वाजे और बालकानी में दिया जलाकर कोरोना को हराने का संकल्प लें देखते हुए जो एलान वो किये हैं अपील किये हैं कि रात में नो बज़े से लेकर नो बच के नो मिलट में उसके लेकर जयते हुए हम रोसरा नगर पंचायत में मुमबत्ती सलाई का भीतरन की हैं और सब को जागूर्टा की हैं कि आप लोग अपने अपने घर के सामने में लाइट भूता दे और मुंबत्ती जलावें धीप जलावें नहीं अगर होता है तो माचौर्ट का रुसनी जलावें इसलिए बहुत गरीब ऐसा आदमी है कि जो किन्य लाइक नहीं है गरीब है आसा मंत्री स्री नर्ड मोदी जी के हवान पर हम लोग आज अपने सहर में वोई से विद्ध महिला जो कहीं जा नहीं सकती है खईदारी करने के लिए उनके बीच आज हम लोग मुंबत्ती सलाई बाटे हैं कि वो अपने घर के आगे मुंबत्ती जलावें और सामाज में जारुक मंत्री नर्ड मोदी जी ने 5 अपरेल को कारे करता हूं समर्थकों और आम जनों से अपील करते हुए अपने घरों के मुख्य दरवाजों और बालकानी में रात 9-9 मिनिट तक दिया मुंबत्ती जलाने की अपील की है पंजाब के स्री टीवी के लिए समस्तिपुर से राज किशोर की रिपोर्ट